प्यारे बच्चों पिछले लेक्चर में हमने एनाटॉमी इन फ्लावरिंग प्लांट्स में कमपेरिजन देखा था डाइकोट और मोनोकोट रूट के बीच में दोनों रूट्स में क्या-क्या चीज़े कॉमन होती हैं और क्या-क्या उनमें डिफरेंसे इस होते हैं यहां रहे यहां करते हैं इधर क्रेक्टर दे रखें इधर डाइकॉट स्टेम के करयग्टर रहे और यहां पर Dip कॉर्ण के character ए एकए कर इस ầगने सिंग्ल सेलिलर है बहते हैं इहां पर अंतर हो गया बहुγαरूट में हम जो हेर होते हैं रूट हीयर्स वह यूski सेलिलर होते हैं लेकिन जो stem के उपर hairs होते हैं वो multicellular होते हैं stem के hairs कैसे होते हैं stem के hairs जो होते हैं वो multicellular कैसे हैं multicellular इनको हम trichomes भी कह सकते हैं इनको क्या कह सकते हैं stem hairs को हम लोग trichomes भी कहते हैं और trichomes stem hairs को हम लोग trichomes भी कहते हैं तो dicot stem की epidermis यहां पर यह single layer है और इसमें multi cellular stem hairs है जब कि root hairs कैसे थे unicellular यहां पर monocod stem में आते हैं यहां पर भी epidermis एक ही layer की बनी है single layer है लेकिन यहां पर hairs नहीं होते हैं without hairs है कैसी हैं यहां पर hairs नहीं है without hairs है usually hairs absent होते हैं epidermis के नीचे यहां पर hypodermis है dicod stem में जबकि dicod root में cortex सीदे था ही यहां पर hypodermis है dicod stem की hypodermis colon chymetis की बनी होती है colon chymetis है कैसी है colon chymetis है जबकि monocod stem की hypodermis isclarenchymetis है कैसी है isclarenchymetis तो epidermis के नीचे hypodermis है dicod stem में kulinchymetis है और monocod stem में isclarenchymetis तो यह ध्यान देना यह kulinchymetis है वो कैसी है isclarenchymetis hypodermis के बाद नीचे cortex है क्या है यह cortex है cortex यहाँ पर dicod stem में well developed है cortex well developed है hypodermis को outer cortex माना जा सकता है माना गिया है मानते हैं यहाँ पर तो hypodermis को इसने कहा outer cortex है जो की कैसा है colonchymetis है hypodermis के नीचे middle cortex है middle cortex parent chymetis है कैसा है parent chymetis है और सबसे नीचे cortex की जो inner most layer है उसे हम endodermis कहते हैं endodermis तो यहाँ पर cortex जो है dicod stem में यह well developed है अच्छे से विक्सित होता है और तीन हिस्से में बटा हुआ है epidermis के नीचे hypodermis है जिसे हम कहते हैं outer cortex hypodermis के नीचे है तुम्हारा parent chymetis cortex hypodermis colon chymetis है ध्यान रखना तो cortex में तीन हिस्से हैं outer cortex यानि hypodermis जो की colon chymetis है hypodermis के नीचे middle cortex है यानि और वो parent chymetis middle cortex और सबसे नीचे endodermis है सबसे नीचे क्या है endodermis तो काउन से ऐसे stem है जिनमें cortex से तीन हिस्से में बटा होता है काउगे dicod stem तीन हिस्से काउन काउन से हैं outer cortex, middle cortex और inner cortex outer cortex कैसा है colon chymetis middle cortex ऐसा है parent chymetis inner cortex को हम लोग कहते हैं endodermis क्या बोलते हैं endodermis mono cortex stem में cortex से नहीं होता cortex सी जहाँ पर एक पूरा tissue भरा रहता है हाइपोडर्मिस के नीचे एक tissue भरा रहता है इसे बोलते हैं ground tissue cortex absent but large parent chymetis ground tissue is present और ground tissue parent chymetis बना होता है तो यहाँ पर तीन हिस्से में cortex बटा नहीं होता ground tissue पाये जाता है mono cortex stem के अंदर हाइपोडर्मिस के नीचे सारा एक जैसा tissue भरा रहता है जो की parent काईमा का बना है इसे हम कहते हैं ground tissue तो यहाँ पर फर्क हो गया इन तीनों में compare कर लेते हैं dicot stem और monocod stem की epidermis दोनों में single layered है लेकिन dicot stem में usually hairs fried आते हैं और hairs multi cellular होते हैं cortex ही बात करते हैं sorry hypodermis की बात करते हैं dicot stem में जो hypodermis है वो colon काईमा की बनी है epidermis के नीचे है monocod stem में भी epidermis के नीचे hypodermis है लेकिन वो scleran काईमा की बनी है कौन से ऐसे stem है जिनके अंदर cortex 3 हिस्से में 3 zones में बटा हुआ है कौकर dicot stem outer cortex हाइबोडर्मिस को मानते हैं कोलेन काइमा की बनी है middle cortex पेरेन काइमा का बना है और inner cortex एंडोडर्मिस कहलाता है monocot stem में ये सब नहीं होता हाइबोडर्मिस के नीचे पेरेन काइमा का बना हुआ एक टिशू पाए जाता है ground tissue और uniform एक जैसा टिशू रहता है तो ground tissue पेरेन काइमा का कहा पाए जाता है कहोगे monocot stem में अब आते हैं endodermis cortex की जो inner most layer है उसे हम endodermis कहते हैं उसे क्या बोलते हैं endodermis कहते हैं dicot stem की जो endodermis है इसमें धेर सारा starch भरा होता है इसको starch sheet कहते हैं बोलते हैं starch sheet तो starch sheet किसका नाम है endodermis of dicot stem क्योंकि उसके अंदर धेर सारा starch है तो dicot stem की जो endodermis होती इसके अंदर they contain starch therefore it is known as इसलिए हम इसको कहते हैं starch sheet कहते हैं इस endodermis को हम लोग कहते हैं starch sheet ये endodermis कहलाती है starch sheet तो dicot stem की endodermis कहलाती है starch sheet क्योंकि इसमें धेर सारा starch है यहाँ पर endodermis दिखाई नहीं पलती सारा ground tissue भरा हुआ है endodermis in distinct है इस पश्ट नहीं है दिखाई नहीं पलती monocot stem में endodermis के नीचे pericycle होता है ये तो तुम जानते ही हो यहाँ पर जो pericycle है वो scleran chyma का बना है किस चिसका बना है scleran chymatus है scleran chyma का बना है और ये phloem के उपर मावजूद है semi lunar earth चंद्राकार patches यानि टुकडो के रूप में मावजूद है तो dicot stem में pericycle scleran chyma का बना है phloem के उपर मावजूद है और semi lunar और ये चंद्राकार patches के फॉर्म में है टुकडो के फॉर्म में है diagram में अभी हम बहुत clear करेंगे तुम्हें से अभी एक एक धीर है थोड़ा साल का सा जानो यहाँ पर यहाँ पर तो ground tissue है ना endodermis है ना pericycle है ना endodermis है ना pericycle है तो यहाँ पर एक compare कर लेते हैं dicod और monocod stem में यहाँ पर epidermis single layered है यहाँ भी single layered है यहाँ पर multicellular hairs है यहाँ पर hairs usually absent है hypodermis colon काइमा की बनी है dicod में और monocod में scleran काइमा की बनी है यहाँ पर cortex 3 हिस्से में बटा है outer, middle और inner यहाँ पर cortex हिस्सों में बटा नहीं होता लेकिन cortex की जगाँ पर parent काइमा का बना हुआ ground tissue मौजूद है यहाँ पर endodermis की cells के अंदर धेर सारा starch है इसे starch शीद कहते हैं जबकि monocod stem में endodermis distant नहीं है, absent है pericycle यहाँ पर scleran काइमा का है चोटे-चोटे टुकडो के रूप में phloem के उपर है और यह टुकडे अर्ध चंद्राकार है semi lunar है, कैसा शेबन का? semi lunar तो pericycle scleran काइमा का है phloem के उपर माउजूद है और चोटे-चोटे टुकडो यानि semi lunar patches के form में यहाँ पर ना endodermis clear है ना ही, pericycle clear होती है तो endodermis pericycle तुम्हें dicod stem में देखने को मिलती है अब दरा देखते हैं आगे अब आते हैं medullary rays xylem और phloem के बीच में xylem और phloem के बीच में पाई जाती है parent काइमा की बनी हुई medullary rays medullary rays कहा होती है xylem और phloem के बीच में होती है और parent काइमा की बनी होती है parent काइमेटर्स medullary rays present between vescula bundle xylem और phloem के बीच में medullary rays पाई जाती है dicod stem में जो की parent काइमा की बनी है यहाँ पर medullary rays नहीं पाई जाती है यही medullary rays का कुछ रोल होता है secondary growth में इसलिए dicod stem में secondary growth तो देखने को मिलती है monocod stem में नहीं होती यहाँ पर medullary rays पाई जाती है xylem और phloem के बीच में parent काइमा की बनी हुई medullary rays पाई जाती है dicod stem में monocod stem में नहीं है अब आते हैं vascular bundle vescular bundle की अगर बात करते हैं dicod stem में vescular bundles यो होते हैं वो धेर सारे होते हैं large number dicod stem में जो vescular bundle है वो धेर सारे है बहुत सारे vescular bundle होते हैं यह मानलो यह steel है dicod stem में vescular bundle बहुत सारे होते हैं एक यह vescular bundle है एक यह vescular bundle है तो dicod stem में धेर सारे vescular bundles होते हैं large number of vesculobundle और ये vesculobundle एक ring में है तो vesculobundle किसमे है in ring ring में मावजूद है ये dicod तो dicod stem में vesculobundle धेर सारे है large number है और किसमें मावजूद है और ring में मावजूद है यहाँ पर indefinite number of vesculobundle are scattered in the ground tissue यहाँ पर बहुत सारे vesculobundle यहाँ पर indefinite असंख्य vesculobundle है और ये बिखरे हुए है monocod stem में जो vesculobundle होते है धेर सारे मावजूद ये monocod stem है इसमें जो vesculobundle होते है वो बिखरे हैं और किनारे वाले छोटे होते हैं vesculobundle जो होते हैं ग्राउन टीशू में बिखरे रहते हैं scattered हैं बीच वाले बड़े होते हैं और किनारे वाले किनारे वाले छोटे हैं तो व्यास्कुलobundle जो होते हैं scattered किसमें हैं यहाँ पर scattered हैं वो monocod stem है तो monocod stem में vesculobundle बिखरे होते हैं peripheral vesculobundle small in size किनारे वाले जो वेस्क्ला बंडल है ये किनारे वाले ये छोटे होते हैं स्मॉल होते हैं और जो बीच वाले हैं ये ये लार्ज होते हैं किनारे वाले वेस्क्रो बंडल छोटे होते हैं बीच वाले लार्ज होते हैं तो वेस्क्रो बंडल देख लेते हैं डाइकॉट स्टेम में वेस्क्रो बंडल लार्ज नंबर है वहाँ इंडेफिनेट है या बहुत सारे हैं वहाँ पर अनगिनत हैं असंकिये हैं बहुत सारे हैं यहाँ पर ring में है dicot stem में और monocot stem में scattered है बिखरे हुए है monocot stem में जो west crop bundle ground tissue में बिखरे हुए है किनारे वाले छोटे हैं और बीच वाले बड़े हैं किनारे वाले छोटे हैं और बीच वाले बड़े हैं अब एक वेस्क्रा बंडल की बात करते हैं वेस्क्रा बंडल कंजॉइंट है कंजॉइंट का मतलब जाइलम और फ्लोएम एक ही रेडियस पे होते हैं जब जाइलम और फ्लोएम एक ही रेडियस पे होंगे यह मान लो जाइलम यह जाइलम है यह है फ्लोएम यह है जाइलम और यह है फ्लोएम यहाँ जाइलम और फ्लोएम देखो एक ही रेडियस पे हैं जबकि रूट्स में यह अलग-अलग रेडियस पे थे वो रेडियल थे यहाँ पर जाइलम और फ्लोएम एक ही रेडियस पे आ रहा हैं इसे बोलते है Conjoint Conjoint का मतलब यह होता है Xylem और Floem एक ही Radius पर है Xylem और Floem एक ही Radius पर है तो West Club Bundle यहाँ पर Conjoint है Xylem और Floem के बीच में Cambium भी माँजूद है इसलिए Open है कैसे हैं Open है Open का मतलब Cambium भी माँजूद है और यह Secondary Growth में Participate करेगा तो Dicot Root में Cambium की वज़े से Secondary Growth होती है तो These Bundles are Open for Secondary Growth Cambium की वज़े से यह Bundle Secondary Growth के लिए खुले हैं इनमें Secondary Growth पाई जाती है तो फिर से देखो Dicot Root में Large Number of West Club Bundles है और Ring में माजूद है यह ध्यान रखना Ring में है हर एक West Club Bundle कैसा है Conjoint है Conjoint का मतलब Xylem of Loem एक ही Radius में है और Cambium है जो की Secondary Growth में पाटिसिपेट करेगा Open है कैसे है Open है Monocod Stem में देखते हैं Monocod Stem का एक West Club Bundle अगर हम बाहर निकाल के देखें एक West Club Bundle निकाल लेते हैं यह वाला इसको अगर हम बाहर निकाल के देखते हैं तो यहां पर West Club Bundle हमको कैसा देखता है यहां पर West Club Bundle अगर हम देखें यह Xylem है सब्सक्रों करो और यह Xylem है और यह Xylem है यहां पर भी Xylem और Flowem एक ही Radius पे हैं अगर ऐसे बनाओगे ऐसे Xylem और Flowem क्या हैं एक ही Radius पे हैं तो यहां पर भी Conjoint है क्या है यह Conjoint है लेकिन Cambium नहीं है No Cambium इसमें Cambium नहीं पाई जाता No Cambium Cambium नहीं है तो इनमें Secondary Growth नहीं होती Xylem और Flowem के बीच में Cambium नहीं है तो इसने Close बोलते हैं They are Closed for Secondary Growth इनमें Secondary Growth नहीं होती क्योंकि Cambium नहीं है अब देखो यहां पर जितने भी Vascular Bundle है Vascular Bundle के चारो तरफ Vascular Bundle के चारो तरफ Scleran Chimatus Bundle Sheet पाई जाती है Vascular Bundle के चारो तरफ क्या होती है Scleran Chimatus Bundle Sheet यह Monocod Stem की पहचान है तो Vascular Bundle के चारो तरफ You find Scleran Chimatus Bundle Sheet क्यों सिस्टेम में Monocod Stem में Vascular Bundle के चारो तरफ क्या दिखती है isclaren chimetus bundle sheet दिखती है तो isclaren chimetus bundle sheet west club bundles are surrounded by isclaren chimetus bundle sheet एक खास बात और है यह है protozylum छोटा वाला xylem कहलाता है protozylum और बड़ा वाला कहलाता है metazylum protozylum के सामने एक cavity पाई जाती है water से भरी हुई protozylum के सामने एक water cavity होती है water cavity होती है water cavity is present in front of protozylum तो protozylum के सामने क्या माझूद है protozylum के सामने एक water cavity होती है क्या माझूद है water cavity पाई जाती है तो water cavity पाई जाती है कौन सिस्टेम ऐसे होते हैं जिन में वेस्कला बंडल लार्ज नंबर है और रिंग में है कहोगे डाइकॉट स्टेम कौन से ऐसे वेस्कला बंडल है जो कंजोईंट और ओपन है डाइकॉट स्टेम कौन से वेस्कला बंडल है जो की स्कैटर्ड है ग्राउंट टिशू में कौन से stem में तो होगे monocot stem में कौन से vascular bundle है जो की closed है monocot stem के vascular bundle closed होते है अब देखो कौन से ऐसे vascular bundle है जिनके चारो तरफ scleran काइमा की bundle sheet भी होती है यहां नहीं है scleran काइमेटर्स bundle sheet पाई जाती है monocot stem के vascular bundle के चारो तरफ कौन से vascular bundle है जिनमें protozylem के सामने पानी से भरीवी cavity है तुम कहोगे monocod stem के vascular bundle में dicot stem में हम लोग जो common example लेते हैं वो sunflower का stem लेते हैं किसका लेते हैं sunflower stem इसका example है बढ़िया sunflower और kukurbita stem dicot है sunflower का stem और kukurbita kukurbita का stem, कंदू का stem ये dicot stem के example है ये ध्यान रखना और monocod stem के example है maze stem, मक्य का stem maze और wheat stem तो maze का stem है, मक्य का stem ये monocod stem है एक पर बटा question आया कौन सा maze stem है जिसमें एक water filled cavity होती है protozylem के सामने और उसमें monocod dicot नहीं दे रखा था answer में था maze stem क्या था? maze stem तो maze की stem में तुमको protozylem के सामने एक water filled cavity देखने को मिलती है इतना दिरों compare करते हैं देखो काउं से ऐसे stem है जिनकी endodermis को हम starch sheet कहते हैं? तुम कहोगे dicot stem क्योंकि इसकी endodermis में क्या है? धेर सारा स्टार्ट है कौन से ऐसे stem है जिनके वैस्कुलर बंडल के चारोत्रफ scleran climatis bundle sheet है तुम कहोगे monocot stem कौन से ऐसे वैस्कुलर बंडल है जिनमें cortex तीन हिस्से में बटा है outer, middle cortex और inner cortex कहोगे dicot stem में कौन से ऐसे stem है जिनमें hypodermis scleran climatis तुम कहोगे monocot stem किसमें? monocot stem कौन से ऐसे stem है जिसमें वैस्कुलर बंडल ground tissue में scattered है दिख रहे हैं तुम कहोगे monocot stem आगे और देखते हैं आगे और देखते हैं next पित की अगर बात करते हैं पित की अगर बात करते हैं तो peren kaimatis होता है peren kaima का बना होता है dicot में पित और उसमें पित की cells के बीच में धेर सारे पित की cells के बीच में धेर सारे intercellular spaces होते हैं क्या है यह intercellular spaces होते हैं यहाँ पर monocot stem में पित नहीं होता अरे गेहूं और शावाल का अगर stem का सेक्शन काटो गए तो खोकला अंदर से निकलता है तो पित नहीं उसकी जंगा क्या माजूद है पित कैविटी है क्या है पित कैविटी तो stem का सेक्शन काटों के अंदर पित गैब है वहाँ पर खाली स्थान है पित कैविटी माजूद है तो पित जो होता है पेरिन काइमेटर होता है और धेर सारे उसमें होते हैं intercellular spaces और pick dicot stem में well developed है well developed है पित यहाँ पर well developed है पित वहाँ पित नहीं है वहाँ पर cavity है पित cavity वहाँ पर मौझोद है पित gap है वहाँ किया यहाँ cavity है तो अगर पूछा जब pick well developed कहा होता है पिछले lecture में हमने बताया था monocoat root में पित WELL-DWELPED है और यहाँ पर DICOT STEM तो monocoat root और DICOT SEM में पित कैसा होता है अच्छे से विक्सित होता है अब देखो कुछ exception है यहाँ पर दो exception दे रखने है tritikum एक monocoat है लेकिन यहाँ पर vascular bundle जे होते हैं ring में होते है ट्रिटिकम गेहूं का पौधा एक मोनो कॉट जरूर है लेकिन वैस्कला बंडल रिंग में पाई जाते हैं डाइकॉट इस्टेम की तरहा तो ये exception है और दो रिंग में होते हैं, एक रिंग नहीं होती, दो रिंग होते हैं वैस्कला बंडल के कुकर बिटा एक डाइक डाइकॉट स्टेम है तो यहाँ और यहाँ पर बीच में इसे खोखला होता है पित कैविटी होती है मोनोकॉट स्टेम की तरह तो कुकर बिटा एक डाइक डाइकॉट स्टेम है और इसमें पित कैविटी पाई जाती है monocot stem की तरह तो ये दो exception याद रखना कौन सा ऐसा monocot है जिसमें westler bundle scattered नहीं है ring में है तुम कहोगे wheat कौन सा ऐसा dicot है जिसमें पित की जंगापर पित cavity है तुम कहोगे kukurbita यानि कद्दू का stem देखो बटा यहाँ पर diagram दे रखाबी जितनी सारी चीज़ें हम लोग ने theory के form में समझी थी अब उनको diagram के form में समझने की कोशिश करते है epidermis की ये दर dicot stem ये क्या है ये ये dicot stem है ये outline diagram है और ये थोड़े से हिस्से को बढ़ा करके cellular diagram बनाये गया है outline diagram में cells नहीं दिखाई जाती और इसका थोड़ा सा हिस्सा बढ़ा करके दिखाए गया ये ये इसी का थोड़ा सा हिस्सा है cellular diagram है ये monocot stem का outline diagram है और इसका थोड़ा सा हिस्सा बढ़ा करके ये cellular diagram है ये cellular diagram है तो यहाँ पर dicot stem और यहाँ पर monocot stem है हम लोग देखते हैं दोनों में compare पहले देखते हैं epidermis dicod stem की epidermis और monocod stem की epidermis दोनों single layer हैं ये भी single layer है और ये भी single layer है लेकिन dicod stem की epidermis में hairs है क्या है? epidermal hairs है क्या है यहाँ पर? epidermal hairs और epidermal hairs कैसे होते हैं ध्यान रखना? epidermal hairs कैसे होते हैं multicellular हैं multicellular होते हैं इनको trichomes भी कहा जा सकता है epidermis के नीचे hypodermis है hypodermis हमने कहा था किसकी बनी है colon chima की है colon chimatus और यहाँ पर नीचे देखो hypodermis यहाँ की hypodermis scleran chimatus है scleran chimatus है scleran chimatus है तो dicod stem की है epidermis single layer यहाँ भी single layer यहाँ पर stem के उपर hairs है multicellular hairs है यहाँ पर hairs usually absent है epidermis के नीचे यह जो बनी है इसमें यह hypodermis है क्या यह? hypodermis यहाँ colon chimatus है और यहाँ hypodermis यह hypodermis scleran chimatus है कैसी है? scleran chimatus की बनी है अब देखो dicod stem में जो endodermis इसमें धेज सारा starch होता है इसलिए इसको हम बोलते है starch sheet क्या बोलते हैं? starch sheet कहते हैं dicod stem की endodermis को हम लोग कहते हैं star sheet pericycle यहाँ पर मौझूद है endodermis के नीचे pericycle मौझूद है यहाँ पर hypodermis के नीचे यहाँ पर hypodermis के नीचे जो हरे से दिखाई पढ़ रहा है यह ground tissue है क्या यह यह? यह हरा हरा जो भरा हुआ है सब पूरा ground tissue है यहाँ ना endodermis दिखती है ना ही pericycle दिखती है कोई endodermis pericycle नहीं दिख रही सारा ground tissue भरा है तो यहाँ पर देखो वैस्कला बंडल धेर सारे है रिंग में है यहाँ पर वैस्कला बंडल large number है और यहाँ indefinite number है और scattered है ground tissue में किनारे वाले वैस्कला बंडल छोटे है और बीच वाले वैस्कला बंडल यह बड़े बने हुए है यहाँ पर hypodermisбы koline kai matare धुरी अब देखो यहां पर अगर हम देखते हैं pericycle pericycle हमने बताया यह है pericycle dicod stem में pericycle यहां पर यह ऐसा है यह यह pericycle यह pericycle तो pericycle देख्एंगे हम dicod stem में pericycle में तीन खास बाते थी यह scleran kymetus था कैसा था scleran kymetus है scleran kymetus है और किसके उपर है यह phloem है above the phloem है phloem के उपर है यह phloem है नीला वाला phloem के उपर है above the phloem है और कैसा शेप है semi lunar patches है कैसे टूड़ें यह यह अर्ध चंद्राकार semi-lunar patches के form में है semi-lunar patches के form में है तो dicod stem में जो pericycle है उसमें तीन खास बाते ध्यान रखना scleran chymators है scleran chyma का बना है phloem के उपर है above the phloem है और अर्ध चंद्राकार है semi-lunar patches के form में semi-lunar patches के form में है xylem और phloem के बीच में यह xylem है और यह phloem है बीच में cambium भी है dicod stem में हमने क्या बताए था xylem और phloem के बीच में cambium है और यहाँ पर secondary growth होगी तो यह open west club bundle है open xylem और phloem एक ही radius में है यहाँ पर देख लो यह xylem है यह phloem है बीच में cambium है वह ही यहाँ पर बड़ा करके दिखा रखा है यह xylem है यह phloem और बीच में cambium है यह xylem है यह phloem है और बीच में क्या है cambium है तो west club bundle के बीच में cambium है तो west club bundle open है xylem और phloem एक ही radius में है एक ही radius में है तो यह conjoint है कैसे है यह Con Ellis है center पे pith है बीच में pith है और पिच में की cells के बीच में क्या है पिच की cells में धेर सारे intercellular spaces है और पिच जो है well developed है कैसा है यहाँ यहाँ well developed है Monocod stem में देखते हैं Monocod stem में जो vascular bundle है यह बिकरे हुए है यहाँ endodermis और pericycle दिखाई नहीं पड़ता, ground tissue दिखता यह जो हरे से बना है, ground tissue के अंदर vascular bundle scattered है, endodermis और pericycle यहाँ पर distinct नहीं है, इस पस्ट नहीं है, vascular bundle यह दिख रहे हैं, इस सब क्या vascular bundle, किनारे वाले vascular bundle छोटे हैं और बीच वाले vascular bundle बने हैं, यह सब vascular bundle है, हर ए vascular bundle के चारों तरफ, scleran climatis bundle sheet, scleran climatis bundle sheet है, अब देखो, xylem और phloem के बीच में, नीला वाला phloem है और लाल वाला xylem है, कोई cambium नहीं है, तो vascular bundle कैसे हैं, close हैं, vascular bundle, close हैं, protozylum के सामने cavity दिखाई पड़ रही है, यह, इसको जड़ा पड़ा करिए जा, protozylum के सामने cavity दिखाई पड़ रही है, यह water cavity, क्या है है, यह water cavity, क्या है, this is water cavity, तो water cavity, monocod stem की पहचान है, protozylum के सामने, you find a water cavity, पानी से भरी विए cavity है, monocod stem में देखने को मिलती है, पहले उपर वाला इसको थोड़ा सा highlight करिए, यहां से बताते हैं, फिर इसको highlight करिएगा, एक बड़ फाइनल बताते हैं उपर से, इस वाले को पूरा highlight करिए, डाइकोट stem में फिर से एक बड़ देखते हैं, फाइनली, epidermis पे epidermis पे epidermal hair है, जो कि multi cellular है, epidermal hair के नीचे epidermis के नीचे colon chymetis hypodermis है, hypodermis कैसी है, hypodermis colon chymetis है, यह colon chymetis है, यह colon chymetis है, यह hypodermis हो गई, hypodermis के नीचे तुमारी endodermis है, endodermis में धेर सारा starch होता है, यह होना चाहिए endodermis, endodermis, endodermis के अंदर धेर सारा starch होता है, इसको क्या बोलते हैं, starch sheath, तो dacod stem की endodermis को हम लोग क्या कहते हैं, starch sheath बोलते हैं, endodermis के नीचे pericycle है, यह pericycle scleran kyma का बना है, phloem के जस्ट उपर है, और semi lunar है, कैसा है यह, semi lunar है, xylem, xylem और phloem के बीश में cambium है, west club bundle open है, cambium की बज़े से dacod stem में secondary growth भी होती है, xylem और phloem एक ही radius में हैं, ऐसे देख लो, यह west club bundle है, यह xylem है, यह phloem है, एक ही radius में है, एक ही, sorry, xylem और phloem एक ही radius में हैं, तो इसको west club bundle को हम लोग कहेंगे, conjoint, तो xylem और phloem एक ही radius में हैं, तो यह वाला west club bundle ऐसे समझोगे, बना है यह वाला, यह वाला west club bundle इसको यह बड़ा करके बना रखा ऐसे, तो xylem और flowy में एक ही radius पे हैं west club bundle कैसे हैं काने joint है चुकि cambium में बहुजूद है तो ये open है कैसे हैं और पित कैसा है पित कैसा है तो dicot stem में main main feature ध्यान रखना epidermis with multicellular epidermal hairs पहली बार दोसी बात hypodermis कैसी है colon chymetis है कैसी है colon chymetis तीसरी endodermis में खुब सारा starch है starch sheet कहलाती है क्या कहलाती है starch sheet चौती बात pericycle scleran chymetis है flowym के उपर है और semi lunar patches के form में है xylem और flowym के बीच में cambium मौजूद है west club bundle last number है ring में है xylem और flowym के बीच में cambium मौजूद है open है secondary growth के लिए और well developed पित है इसको जड़ा बढ़ा करिए जड़ा monocot वाले को monocot stem के थोड़ा सा detail यहाँ पर फिर से देखते है इस वाले को देखते है monocot stem की भी epidermis single layered है लेकिन usually यहाँ पर epidermis कैसी है single layered है लेकिन usually root hairs absent है root hairs नहीं पाय जाते है यहाँ की जो hypodermis है यह जो hypodermis है यह scleran kymetus है कैसी है यह scleran kymetus है वहाँ पर colon kymetus थी यहाँ पर कैसी है यह scleran kymetus है ध्यान लगना scleran kymetus की वज़े से stem थोड़ा hard हो जाता है monocot की stem hard होते हैं थोड़े क्योंकि hypodermis scleran kymetus है अब देखो endodermis और pericycle यहाँ दिखाए ही नहीं पर रहे इंडिस्टिंक्ट है उसकी जंगाई यह हरा हरा जो दिख रहा है यह ground tissue है इसमें बहुत सारे westcler bundle है indefinite number धेर सारे westcler bundle है और scattered है कैसे हैं scattered हैं किनारे वाले westcler bundle छोटे हैं peripheral और center वाले थोड़े बड़े size के हैं हर एक westcler bundle के चारू तरफ scleran climatus bundle sheet है यह ध्यान रखना xylem और phloem के बीच में कोई cambium नहीं है तो westcler bundle close है secondary growth नहीं होती monocot stem में और proto xylem के सामने क्या माजूद है यह proto xylem के सामने water filled cavity water cavity पाई जाती है यहाँ पर पिथ ऐससस दिखाई नहीं पढ़ रहा क्योंकि ground tissue पूरा भरा हुआ है पिथ well developed है अगर हम तुमसे compare करें कुछ question पूछें दोनों के comparison में तो बताना कौन सा ऐसस stem है जिनमे multi cellular epidermal hairs है तुम कहोगे dicot stem कौन सा ऐसस stem है जिसमें vascular bundle बिखरे हुए है there's are indefinite तुम कहोगे monocot stem कौन सा ऐसस stem है जिसमे vascular bundle के बीच में cambium भी माँजूद है open vascular bundle है तुम कहोगे dicot stem कौन सा ऐसस stem है जिनमें endodermis में कोई star sheath कहते है तुम कहोगे dicot stem कौन सा ऐसस stem है जिनमें patho well developed है तुम कहोगे Dicod Stem कौन से ऐसे Vescula Bundle है जिनमे प्रोटोजाइलम के सामने एक वाटर कैविटी भी महजूद है तुम कहोगे Monocod Stem और कौन से ऐसे Vescula Bundle है जिनके 4 तरह स्क्लेरन काइमेटरस बंडल चीत है तुम कहोगे Monocod Stem में तुम इस तुम देखोगे कौन से ऐसे Vescula Bundle एक चीज़ाद बता जिसमें हाइपोडर्मेस स्क्लेरन काइमेटरस है तुम कहोगे Monocod Stem किसमे पेरिस साइकल जो है वो स्क्लेरन काइमेटरस है सेमी लिूनर पैटरस के फॉर्म में है और फ्लोएम के ऊपर है तुम कहोगे Dicod Stem में सन फ्लावर और कुकुरविटा Dicod Stem है और मेज कैसा है मक्का मेज वीट ये सब Monocod Stem में कैसे है Monocod Stem है ये कंपैरिजन है Dicod और Monocod Stem के बीच में अच्छे से बहुत ध्यान से समझ लेना और याद कर लेना नेक्स समलोग देखेंगे कंपैरिजन लीफ में देखेंगे